दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे top 10 computer के लिए Operating Systems के बारे में। ये सारे के सारे जो Operating Systems है, इसमें से दो Operating System paid and सारे के सारे और भी Operating System जो है eight Operating System वो बिल्कुल फ्री है। तो इस वीडियो में आज हम लोग बेसिकली बात करेंगे ये जो दस Operating System है, टेन Operating System है, इसके बारे में पूरा की पूरा डिटेल्स लिए बात करेंगे। तो वीडियो शुरू होने से पहले आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त अबू हसन वैद्य, आप देख रहे हो Digital Pundit. अगर आप इस चैनल पर नया मेहमान हो तो इस चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिए, साथ ही साथ जो घंटी बेल आइकन देंगे उसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन बटन को ऑन कर लीजिए, ताकि इस तरह का लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो आपका नोटिफिकेशन में मिलता रहे। दोस्तों, अगर मैं computer Operating System की बात करूँ तो काफ़ी सारा ऑप्शंस आपके पास है, लेकिन अगर मैं मेन ऑप्शन की बात करूँ तो तीन ही Operating System है। एक हो गया विंडोज़ का Operating System, दूसरा linux का Operating System, तीसरा मैक, मतलब सिर्फ और सिर्फ वो तो एप्पल के लिए है Mac OS. तो ये जो तीन एप्लीकेशन है, तीन Operating System है, ये सबसे टॉप में आता है। इनमें से और भी एक है ubunto. अगर मैं नंबर वन पे लिस्टिंग करूँ तो विंडोज़, जिसका सबसे ज़्यादा यूज़र है। विंडोज़ का काफ़ी सारा वर्जन आया था। एक्सपी के बाद विंडोज़ का जो मतलब सिस्टम है वो काफ़ी मतलब काफ़ी हद तक सुधराव आ गया था विंडोज़ का। एक्सपी, एक्सक्यू के बाद आ गया Windows सेवन, Windows सेवन के बाद आ गया एट। एट उतना ज़्यादा सेवन से एट में अपग्रेड नहीं किया ज़्यादातर लोगों ने, सेवन ही चला दे रहा। तो विंडोज़ बेसिकली क्या किया, जो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी वो Windows 10 लॉन्च कर दिया, जो काफ़ी एक बढ़िया Operating System है मेरा अकॉर्डिंगली। मतलब अगर आपका लाइट वेट पीसी है तो भी ये जो Operating System है ये काफ़ी अच्छा खासा काम करेगा। लेकिन इसका सबसे ज़्यादा एक प्रॉब्लम है, अगर आपका ओल्डर पीसी है जिसमें जो प्रोसेसर है, प्रोसेसर के स्ट्रक्चर अलग है, तो उस मामले में क्या होगा, बेसिकली आपका Windows 10 का जो रन होगा, सीपीयू रन होगा, वो ज़्यादा होगा, जैसे कि मेरा पीसी में होता है। तो Windows 10 रन करने के लिए अगर लो कॉन्फ़िगरेशन पीसी है तो भी चलेगा, लेकिन नया वाला प्रोसेसर जो है वो आपको चाहिए, तब जाके Windows 10 काफ़ी अच्छा खासा चलेगा। क्योंकि मैं खुद इसको एक्सपीरियंस किया, नया वाला सेम कॉन्फ़िगरेशन का एक पीसी है जिसके अंदर Windows 10 काफ़ी अच्छा खासा चल रहा है। विंडोज़ जो प्रोसेसर पावर है, प्रोसेसर यूजेस है, वो ज़्यादा नहीं हो रहा है। लेकिन मेरा पीसी का जो प्रोसेसर है वर्ल्ड वाला है, इंटेल का प्रोसेसर है, ब्लैक फोर्टी मदरबोर्ड है, तो उसमें जो है Windows 10 प्रॉब्लम करते हैं। विंडोज़ एट सेवन कुछ भी इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं होता है। फिर ये जो Windows 10 है ये प्रॉब्लम होता है। दूसरा विंडोज़ की अगर मैं लिस्टिंग करूँ तो वो है ubunto। Ubuntu, ubunto कुछ भी आप कह लीजिए, ये जो Operating System है ये बिल्कुल लाइट वेट है। आप किसी भी पीसी में इसको डाल सकते हो। काफ़ी लाइट वेट Operating System है, काफ़ी सिक्योर Operating System है। एंड आजकल तो ubunto जो है काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इस्तेमाल कर रहे हैं, जो मतलब यूथ है, मतलब काफ़ी एडवांस यूज़र है, ठीक है, जो काफ़ी अच्छा तरीके से मतलब काफ़ी सारा चीज़ों को टेस्ट करके देखना चाहते हैं, वो ubunto इस्तेमाल करते हैं। नंबर थ्री में जो लिस्टिंग किया वो है Mac OS. Mac OS जो है आप सबको पता है वो एप्पल के लिए है, सबसे सिक्योर Operating system है। एंड इसका सबसे बढ़िया खासियत क्या है कि ये इंटरकनेक्टेड में काफ़ी अच्छा खासा काम करते हैं, मतलब इकोसिस्टम में। जैसे कि आपको पता है एप्पल का सारे के सारे डिवाइस जो है इकोसिस्टम में काम करते हैं। एप्पल का बिग सर जो Operating system है वो भी आ चुका है, जैसे कि आपको पता है बिग सर मतलब ये Mac OS के अंदर ही है, लेकिन वो बिग सर उसका वर्जन है जिसके अंदर मतलब आपका इंटरकनेक्टेड जो सिस्टम है, इकोसिस्टम है, वो काफ़ी अच्छा खासा तरीके से काम कर रहा है। मतलब बिग सर के अंदर जैसे कि आपका फ़ोन हो गया, आपका बेसिकली जो स्मार्ट वॉच हो गया, एयर टैग नया है, सारी के सारी चीज़ आपका डिवाइस के अंदर वो है इंटरकनेक्टेड रहता है, वो एक काफ़ी बढ़िया चीज़ है। नंबर फोर्थ में है Fedora. अब ये जो Fedora Operating system है ये काफ़ी अच्छा खासा एक Operating system है। ये बेसिकली डेवलपर के लिए काफ़ी अच्छा होता है, जो कॉर्पोरेट डेवलपर होता है उसके लिए ये ज़्यादातर वो इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि डेवलपर जो होता है कोडिंग जो करते हैं वो सारे के सारे फीचर कोडर के लिए जो जो फीचर्स चाहिए वो फीचर्स ये Fedora एप्लीकेशन के अंदर, ये Fedora Operating system के अंदर देखने को मिल जाता है। एंड ये काफ़ी लाइट वेट भी है, सिक्योर भी है एंड सर्वर के अंदर भी ये रन हो जाता है, तो काफ़ी अच्छा खासा Operating system है एज़ कंपेयर टू वो सारे के सारे जो विंडोज़ Operating system है। विंडोज़ जो है ये पब्लिकली है, किसी ने भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि Windows 10 जो है अभी फ्री है, आ, कुछ फीचर आपको नहीं मिलेगा, लेकिन ज़्यादातर पूरा की पूरा Windows 10 जो है फ्री आप डाउनलोड कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट उसको इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि जो माइक्रोसॉफ्ट है ये गूगल की तरफ जा रहा है। मतलब गूगल जैसे कि सारे के सारे Operating system वगैरह सब कुछ फ्री करके रखा है, फिर एडवर्टाइजिंग के थ्रू दूसरा किसी प्रोडक्ट बेच के लोगों से पैसा वो ले रहा है। इसी तरीके से ये काम कर रहा है, इसका सारे के सारे प्रोडक्ट बना रहा है, फिर उस प्रोडक्ट का पैसा वो लेगा। एंड जो सारे के सारे लैपटॉप्स या जो कंपनी का लैपटॉप्स में Windows 10 आता है वहाँ से उसको पैसा आता है, जो कंपनी Windows 10 इस्तेमाल करते हैं उस वहाँ से उसको पैसा आता है। इसका बेसिकली फंडा क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिकली अगर ये करके देंगे, जैसे कि मैं Windows 10 इस्तेमाल करता हूँ तो मैं किसी भी कंपनी में जब जाऊँगा तो मैं Windows 10 को ही चलाना प्रेफर करूँगा। लेकिन जो कंपनी है उस मामले में क्या होगा, जो मतलब यहाँ पे सौ वन हंड्रेड computer है तो सारे के सारे computer में उसको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको कंपनी चलाना है लीगली तो रजिस्ट्रेशन आपको रजिस्ट्रेशन आपको लेना ही पड़ेगा, तो इसीलिए वहाँ से उसको बेसिकली पैसा आता है। एंड ये सारे के सारे जो फ्री Operating system है इसका भी पैसा कमाने का ज़रिया तो ज़रूर होगा। अगर आप चाहते हो कि फ्री Operating system का पैसा वो सारे के सारे जो कंपनी है वो कैसे पैसे कमाते हैं, इसके लिए एक वीडियो बनाऊं तो नीचे कमेंट्स बॉक्स है, वहाँ पे जाके आप ज़रूर कमेंट्स कर सकते हो। सारे के सारे जो ब्राउज़र्स है फ्री ब्राउज़र्स वो कैसे पैसा कमाते हैं उसके लिए एक वीडियो ऑलरेडी है, आई बटन पे आएगा, यहाँ पे जाके आप बेसिकली देख सकते हो। नंबर सिक्स है काफ़ी पॉपुलर एक Operating system, वो है free B S D. Free B S D जो Operating system है ये नेटवर्किंग के लिए एंड सर्वर के लिए काफ़ी पॉपुलर है। नेटवर्किंग मतलब मतलब एक ऑफिस में 100 200 computer है, वो सारे के सारे computer जो है वो इंटरकनेक्टेड है। अब ये नेटवर्किंग के लिए एंड एक सर्वर के साथ नेटवर्किंग होगा तो सर्वर के साथ कनेक्टेड रहना ज़रूरी होगा, तो ये सर्वर कंफर्टेबल है एंड काफ़ी ज़्यादा मतलब ये बिल्कुल आप इसको फ्री इस्तेमाल कर सकते हो। FreeBSD काफ़ी अच्छा खासा एक नेटवर्किंग के लिए, एक कंपनी के लिए काफ़ी अच्छा Operating System साबित होता है। नंबर सेवन में जो Operating System है ये इतना पॉपुलर तो नहीं है, लेकिन काफ़ी लाइट वेट है एंड Linux कर्नल बेस में है, वो है Chrome OS। ये बेसिकली क्रोम बुक में ज़्यादातर केस में गूगल इस्तेमाल करते हैं। ये गूगल का एक Operating System है जो बेसिकली एक computer का Operating System भी कह सकते हो गूगल की तरफ से, लेकिन वो उतना ज़्यादा अभी तक कॉम्प्लिकेटेड है नहीं, क्योंकि गूगल फर्स्ट टाइम कुछ किसी भी चीज़ बनाते हैं वो उसको कभी भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाते, उसको सिंपल रखते हैं, फिर जाके धीरे धीरे जब यूज़र लर्न करते रहते हैं तो उसको फिर वो चेंज करते रहते हैं। तो ये जो Operating System है ये काफ़ी अच्छा खासा Operating System है। क्रोम बुक में ये जो Operating System है ये आपको देखने को मिलता है, ये आप अलग से भी डाउनलोड करके इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अंदर गूगल का सारे के सारे एप्लीकेशन जो है आपको देखने को मिल जाएगा, मतलब काफ़ी अच्छा खासा तरीके से चला सकते हो। एंड्रॉयड का जो बेसिकली कर्नल है Linux कर्नल, उस कर्नल का बेस में ही है, मतलब एंड्रॉयड का सेम कर्नल बेस में नहीं है, लेकिन Linux कर्नल बेस में है। एंड्रॉयड भी Linux कर्नल बेस में है। नंबर एट जो Operating System है ये सबसे पॉपुलर है। इसको मैंने पहले नहीं रखा था क्योंकि सारे के सारे जो अच्छा Operating System है वो एक लिस्टिंग में आ जाएगा। एक्चुअली जो Operating System लोग इस्तेमाल करते हैं, पहला विंडोज़ इस्तेमाल करते हैं, Mac OS इस्तेमाल करते हैं एंड Linux सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। Linux Operating System जो हैकर्स वगैरह होता है वो काफ़ी अच्छा खासा तरीके से इसको इस्तेमाल कर लेता है, क्योंकि ये जो है एक एडवांस Operating System है। इसको चलाने के लिए आपको थोड़ा सा एडवांस होना पड़ेगा। हालांकि Linux अभी जो है काफ़ी उसका यूज़र इंटरफेस अच्छा हो चुका है, सारे के सारे चीज़ आप इसके अंदर कर सकते हो बिल्कुल फ्री। इसके लिए जो सारे के सारे सॉफ्टवेयर भी मिलता है वो ज़्यादातर केस में फ्री होता है, ओपन सोर्स होता है, क्योंकि Linux खुद एक ओपन सोर्स एप्लीकेशन है। अगर मैं Linux के बारे में बात करूँ तो कम हो जाएगा, क्योंकि इसको मैं इस्तेमाल किया एंड काफ़ी तगड़ा Operating System है ये। अपना अकॉर्डिंगली इसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, मतलब पूरा की पूरा आप मतलब एक एडवांस लेवल के यूज़र हो तो आपके लिए सही एक्चुअली ये एक यूज़र है, एक्चुअली एक Operating System. नंबर नाइन पे है Cent OS। Cent OS जो है बेसिकली ये मल्टीपर्पज़ है, आप इसको पर्सनल भी इस्तेमाल कर सकते हो, बिजनेस के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, जो कोडर्स होता है वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बारे में जो है इसको मैंने इस्तेमाल नहीं किया तो इसके बारे में ज़्यादा मेरे को तो पता नहीं है, लेकिन ये जो ओएस है ये बेसिकली काफ़ी अच्छा खासा है। इसका इंटरफेस जितना भी मैंने देखा, मतलब यूट्यूब वगैरह में इसके इंटरफेस मैंने देख लिया, इसको मैंने इंस्टॉल नहीं किया क्योंकि 10 जो Operating System बताया इसको सारे के सारे Operating System को टेस्टिंग करने के बाद वीडियो बनाना ये तो मेरे लिए बिल्कुल पॉसिबल नहीं होगा। तो ये जो Cent OS है ये भी काफ़ी तगड़ा Operating System है। ये सारे के सारे जो है ये फ्री है, ठीक है, सिर्फ सिवाय Mac OS एंड जो विंडोज़ है इस ये दोनों के अलावा सारे के सारे ये जो है फ्री Operating System है, इसको आप फ्री ऑफ कॉस्ट चला सकते हो। नंबर टेन एंड एंड में जो Operating System मैंने लिस्टिंग किया हुआ है Debian, कुछ भी आप कह लीजिए, इसका स्पेलिंग जो भी होता है, ये जो Operating System है ये most secure and light weight operating system है। अगर आपका पीसी ओल्डर है जिसको अगर ये Operating System आप इस्तेमाल करना चाहते हो, ये काफ़ी लाइट वेट है एंड अगर आपका इंटरफेस अच्छा तरीके से समझ में आता है तो इसको आप इस्तेमाल कर सकते हो। एंड सिक्योरिटी का ध्यान इसके अंदर काफ़ी अच्छा खासा रखा गया है। तो ये तो गया सारे के सारे 10 Operating System. यहाँ पे आपका राय क्या है, कौन सा Operating System आपके लिए सबसे अच्छा साबित होगा, नीचे कमेंट्स बॉक्स में जाके आप बता सकते हो। अगर मेरा सजेशन है या तो आप linux की यूज़ कीजिए, पूरा की पूरा फ्री है, या Windows 10 का फ्री वर्जन इस्तेमाल किया कीजिए, उसके अंदर काफ़ी अच्छा खासा सारे के सारे फीचर मिल जाएगा। छोटा मोटा फीचर जैसे कि आप इमेज चेंज नहीं कर सकते हो, जो आपका वॉलपेपर है ये चेंज नहीं कर सकते हो, जो वेलकम वॉलपेपर है, वेलकम स्क्रीन है, लॉक स्क्रीन, उसका वॉलपेपर आप चेंज नहीं कर सकते। अगर आप फ्री वर्जन इस्तेमाल कर रहे हो तो उसको आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। एंड सारे के सारे विंडोज़ का जो मेन फीचर्स है वो आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो Windows 10 तो फ्री हो चुका है तो उसको आप ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हो, नहीं तो आप linux इस्तेमाल कर सकते हो। एंड अगर आप एक एप्पल यूज़र हो तो ऑब्वियसली आपको Mac OS इस्तेमाल करना ही पड़ेगा, क्योंकि एप्पल का ट्रैप में अगर आप फंस चुके हो इसका इकोसिस्टम में, तो ये OS आपको इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि Mac OS के अंदर आप एप्पल के अंदर आप बेसिकली दूसरे किसी Operating System इंस्टॉल नहीं कर सकते हो, कर सकते हो, लेकिन इसका जो हार्डवेयर है ये Mac OS के लिए ऑप्टिमाइज्ड है, तो इसीलिए दूसरा किसी भी Operating System इसके अंदर इंसर्ट कर भी देंगे तो अच्छा तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। एंड ऐसा भी एप्पल के डिवाइस में ये जो चीज़ है ये कॉम्प्लीमेंट्री आपके साथ मिलता है, तो इसको अलग से आपको खरीदने का ज़रूरत नहीं है। ऑब्वियसली एप्पल डिवाइस के अंदर आपको ये चीज़ मिल जाता है, उसके साथ प्राइस इंक्लूडेड है, तो उसका दूसरा किसी भी सवाल भी नहीं उठता है। अगर आप विंडोज़ इस्तेमाल करते हो या इस तरह के जो Operating System इस्तेमाल कर सकते हो तो आपके लिए विंडोज़ सबसे अच्छा साबित होगा। एंड अगर आप किसी भी मतलब कस्टमाइज़ करके सारे के सारे चीज़ चला सक चलाना चाहते हो तो linux आपके लिए सबसे अच्छा Operating System है। तो आई होप वीडियो जो आपके लिए थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव रहा। अगर आपको लगा वीडियो अच्छा है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा एंड आपको जो फ्रेंड्स है उसके साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। Thank you for watching this video. Keep sharing, keep watching, keep liking Digital Pundit.